Hi guys, this is Vineet here, welcome to my channel. So जैसे कि आप देख सकते हैं वीडियो का टाइटल, इस वीडियो में मैं RRB PO की कंप्लीट स्ट्रैटेजी डिस्कस करूंगा इस साल के लिए। इसमें मैं डिस्कस करूंगा exam pattern, previous cut offs, beginner के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, जो एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स है जो ऑलरेडी दे चुके हैं एग्ज़ाम, जो बहुत क्लोज थे उनके लिए क्या होनी चाहिए, प्री का स्ट्रैटेजी में टॉपिक्स कौन से पहले प्रैक्टिस करने हैं, क्या इंपॉर्टेंट है वो बताऊंगा। मेंस का अभी देखिए वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, इतना टाइम मैं नहीं आपका ये करना चाहता हूँ, तो Part 2 मैं दूसरे वीडियो में ही लेके आ जाऊँगा इसी वीक में। और सोर्सेज प्री और मेंस के भी मैं डिस्कस करूँगा इस वीडियो में, प्री के करूँगा। और देखिए IBPS का कैलेंडर आ चुका है, जैसे कि आपने देखा होगा, उसका मैं अब सब लेके आ ही चुके हैं, तो उसका ऑलरेडी आप देख चुके होंगे, तो वो क्या ही बताऊँ मैं, आपने देखा ही है। बट इतना आपको पता होना चाहिए कि ऑलमोस्ट सात महीने, मतलब 210 दिन से भी ज़्यादा है आपके पास प्री के लिए, और 240 दिन के आसपास है आपके पास मेंस के लिए, तो ये काफ़ी दिन होता है। तो इसमें आप फ्रेशर हो या एक्सपीरियंस्ड हो, आप डेफिनेटली एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। और साथ ही साथ आपने देखा होगा लाइन से एग्ज़ाम्स है लाइंड अप, और साथ में इस बार जैसे आपने देखा AO एग्ज़ाम्स और दूसरे एग्ज़ाम्स भी आ जाते हैं जो इसी बैंकिंग पैटर्न पे होते हैं। तो आपको इसलिए अगर आप टारगेट कर रहे हैं ये, तो आपको दूसरे एग्ज़ाम्स में भी बहुत फ़ायदा मिलेगा अगर आप ये करेंगे तो। तो आठ महीने लगभग मान सकते हैं हम मेंस के लिए हैं। बेनिफिट्स क्या है RRB PO का, हमेशा ये सब जानने से पहले ये भी जानना ज़रूरी है, सिलेबस पैटर्न सब जानने से पहले कि ये जॉब से मिलेगा क्या आपको। ऐसे ही कोई भी एग्ज़ाम नहीं देना है, जानना भी है कि क्या मिलेगा। तो मोस्टली जो देते हैं बहुत ज़्यादातर बच्चे इसलिए भी देते हैं क्योंकि इधर आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है कि आप अपने होम स्टेट में रह सकते हैं। आप अपने होम स्टेट में रहेंगे, हो सकता है घर के पास भी आपको मिल जाए, बहुत इसलिए ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। जैसे कि आप जानते हैं बाकी ज़रूरी नहीं, बाकी पीओ जैसे IBPS का हो गया, SBI, ज़रूरी नहीं कि आपको अपना ही स्टेट मिले, मुश्किल होता है, आपको बहुत अच्छा स्कोर करना पड़ेगा तो मिल जाता है। और बाकी डिसेंट ग्रोथ है, ठीक है, ऐसा बहुत ठीक है, मतलब होता है, इधर भी ग्रोथ काफ़ी है, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे अच्छा ही है। इधर भी सैलरी भी अगर आप एंट्री लेवल देखेंगे तो उसके हिसाब से अच्छी है कंपेरेटिवली। लेस वर्क प्रेशर है, जैसे अगर मैं बोलूँ आपको मेट्रो, मेट्रो में जो वर्क प्रेशर है, जैसे मैं मुंबई में हूँ तो इधर थोड़ा थोड़ा हाई रहता है, किसी किसी ब्रांचेस में तो बहुत हाई रहेगा, बट उधर कंपेयर करेंगे हम तो उधर लगभग इसका सेवेंटी परसेंट रहेगा शायद, इतना नहीं रहेगा। कहीं कहीं एरियाज़ में हो सकता है जहाँ बहुत आबादी हो, पॉपुलेशन हो, बट अदरवाइज़ मुझे नहीं लगता इतना रहता है। मैंने जितने मेरे एक दो दोस्त हैं उनसे बात किया मैंने, तो उनने बोला वो काफ़ी आराम से पाँच से छः के आसपास उनका ख़त्म हो जाता है, फिर उनको टाइम मिलता है काफ़ी कुछ करने का, ठीक है। क्योंकि गांव वाले आपको पता है गांव में थोड़ा टाइमिंग ही ऐसा है, जल्दी रात हो जाती है, जल्दी लोग अपना जल्दी काम सब सुबह दिन का शुरुआत भी जल्दी होता है, तो ये चीज़ फ़ायदे हैं। अब हम देख लेते हैं पैटर्न क्या होता है, कैसे क्या पूछा जाता है प्रीलिम्स में। ये देखिए, ये भी बहुत एक बड़ा फ़ायदा है कि इंग्लिश जिसका वीक है वो ये एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। ठीक है, तो Reasoning में चालीस, न्यूमेरिकल एबिलिटी में चालीस, चालीस नंबर, चालीस नंबर, पैंतालीस मिनट। और यह भी है कि कंपोजिट टाइम है, सेक्शनल टाइमिंग नहीं है। आप अपने हिसाब से ज़्यादा स्कोर कीजिए, जो भी सेक्शन आपका स्ट्रॉन्ग है उसको उठाइए और कर दीजिए। मेंस में भी वही बात है। ठीक है, तो अस्सी क्वेश्चन अस्सी मार्क्स होंगे। कट ऑफ का मैं अगले इस पर बताता हूँ लगभग क्या रेंजेस थे हर स्टेट का, तो आप देख सकते हैं गूगल करके। मेंस में Reasoning और न्यूमेरिकल एबिलिटी चालीस क्वेश्चन होते हैं बट पचास मार्क के होते हैं। तो क्यूए और Reasoning मिला के हंड्रेड मार्क्स है आउट ऑफ टू हंड्रेड। तो बहुत इंपॉर्टेंट है स्कोर करना और आप कर सकते हैं स्कोर, Reasoning में तो करते हैं। कौन टफ आने लगा है आजकल, ठीक है, उसके लिए मैं बताऊंगा आगे आपको। जनरल अवेयरनेस भी टफ आया था मेंस का, ठीक है, ये चालीस, इंग्लिश या हिंदी चालीस एंड कंप्यूटर लैंग्वेज चालीस आता है, बट हाफ हो जाता है, बीस हो जाता है। ठीक है, तो दो सौ नंबर ऐसे हुए। प्री के कट ऑफ जो थे पिछले बार ये रेंजेस में थे, लगभग ये रेंजेस में थे। ठीक है, किसी किसी स्टेट का हो सकता है फिफ्टी एट या कुछ था, बट अदरवाइज यही रेंज था, ऊपर ऊपर से देखेंगे आप तो। तो कट ऑफ्स जो थे, एग्जाम लेवल हाई हुआ तो कट ऑफ्स नीचे गया। ठीक है, मेंस में भी वही हुआ, कट ऑफ बहुत नीचे चले गए। मेरे time cut off eighty six to hundreds में थे cut off, I think eighties to hundreds में कट ऑफ थे इस बार, लेकिन इतना नीचे गया, मतलब आप समझ सकते हो कि लेवल ऊपर गया तो वापस कट ऑफ्स नीचे चले गए। यही था हर स्टेट का रेंज। करंट अफेयर्स और Quants जो था वो टफ आया था, ठीक है, इजी नहीं था। जैसे कि सेक्शनल कट ऑफ में बताऊं आपको तो करंट अफेयर्स का सिर्फ दो मार्क था, समझ रहे हो आप, एंड Quants का फोर पॉइंट सेवन फाइव था। ये for general and for other categories only one mark था करंट अफेयर्स का sectional cut off, and for quants two point seven five. तो ये आउट ऑफ फिफ्टी है, तो आप समझ रहे हो कितना हार्ड था, मतलब लोग नहीं कर पाए ज़्यादा। ये भी आउट ऑफ फोर्टी है, तो आप समझ रहे, समझ सकते हैं कि ये इजी नहीं था। इसके लिए मैंने लिखा है टफ था, तो आपको प्रिपरेशन अच्छे लेवल का करना है। ये एक जिस्ट हो गया, इंट्रो पार्ट हो गया कि आपको क्या-क्या था पिछले साल का। इस साल अगर आपने इस साल प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए पिछले साल का क्या पोजीशन था बच्चों का और पेपर का। ठीक है, अब Reasoning पे हम अगर स्ट्रैटेजी पे आए तो मैं आपको बताता हूँ। Reasoning आपको पता है फोर्टी मार्क्स का आएगा, ये प्री का है, ओके। मेंस का हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। चार से पाँच सेट पजल्स और सीटिंग अरेंजमेंट के ही आते हैं, तो बीस से पच्चीस मार्क जो है चालीस में यही रहेगा, मतलब मोर देन फिफ्टी परसेंट।
तो इससे आपको क्या पता चलेगा वो आगे देखेंगे हम। इसके बाद दो से तीन क्वेश्चन डायरेक्शन सेंस के आते हैं या सिलॉग, इनइक्वालिटी, ब्लड रिलेशन। तो लगभग इसको स्पीड पार्ट बोलूँगा मैं, तो आगे मैं अगर स्पीड पार्ट बोलूँ तो आप समझ जाना ये इनकी बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि ये जल्दी हो सकता है। ब्लड रिलेशन आजकल कंफ्यूजन हो गया है थोड़ा, तो आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, बट इधर और इधर आप स्कोर कर सकते हैं, इधर भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है दो से चार क्वेश्चन या कुछ पांच क्वेश्चन आ जाएंगे वर्ड फॉर्मेशन का, एक ऑड वन आउट, ज़्यादा से ज़्यादा एक। चाइनीज़ कोडिंग आया तो तीन से पाँच आ सकता है, अगर आ गया तो लकीली, ठीक है। ये भी कभी कभी कंफ्यूज कर देते हैं आपको, बट बहुत स्कोर कर सकते हो आप इसमें easily compare to other things. Alpha numeric, ठीक है, तो दो से पाँच क्वेश्चन। तो इससे क्या समझ में आ रहा है हमें, इंपॉर्टेंट क्या है प्रैक्टिस के लिए, कहाँ ज़्यादा टाइम देना है, पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट में, ये इंपॉर्टेंट है। फिर स्पीड पार्ट आ जाता है, ये भी क्योंकि दस से बारह क्वेश्चन कम नहीं है, बहुत होता है। आपको एक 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 मार्क की कीमत आपको समझ में आएगी अगर आप नए हैं बच्चे तो, कि क्या कैसे होता है, कैसे पॉइंट टू फाइव मार्क्स भी बहुत हो जाता है ऊपर नीचे, उससे भी लोग निकल जाते हैं और क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। जिन्होंने दिया है उनसे पूछिए आप। इसके बाद आपको इधर टाइम देना है, फिर मिसलेनियस पे टाइम देना है। मिसलेनियस मतलब ये सब हो गया, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम आप अपना जब भी डिवोट करेंगे, अगर आप थ्री आवर्स पढ़ रहे हो तो कम से कम fifty to sixty percent time आपको देना है पजल्स पे और सिटिंग अरेंजमेंट पे, ठीक है। ये कर लोगे आप तो आपका क्लर्क मेंस का भी पार्ट ऑलमोस्ट हो जाएगा, इतना अच्छे से करोगे आप तो कुछ अलग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। RRB PO mains का तो होगा ही, RRB PO का भी अच्छे से करोगे आप प्री का ये पार्ट तो आपका अच्छे से हो जाएगा, ठीक है। तो पचास से साठ परसेंट टाइम आपको इस इधर देना है, बाकी टाइम इन दोनों में। इसको बहुत कम टाइम दो, ज़्यादा टाइम मत देना, क्योंकि क्वेश्चंस भी ज़्यादा नहीं है, देख सकते हो आप। फिर बिगनर्स के लिए ज़्यादा क्या करना है, फोकस करना है आपको प्रैक्टिस पे पहले, टेस्ट पे फोकस बाद में, पहले प्रैक्टिस पे फोकस करो, ठीक है। Foundation कोर्स कुछ स्टार्ट करो स्टार्टिंग में, जैसे यूट्यूब पे फ्री सोर्सेज मिल जाएंगे, लिंक डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। पेड क्लासेस आपको लेने, पेड क्लासेस ले लीजिए आप। कॉन्सेप्ट और प्रैक्टिस ऑफ पजल सिटिंग अरेंजमेंट पे एक्स्ट्रा फोकस डालना है, जैसे कि मैंने बताया, उस पर टाइम ज़्यादा दीजिए, आपको मिल जाएगा वो भी यूट्यूब पे। और क्लासेस लिया आपने तो क्लासेस तो डेफिनेटली करवाएंगे ही वो, ठीक है। यूट्यूब पे भी बहुत प्लेलिस्ट है, आपको मिल जाएंगे, मैं लिंक्स भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में कुछ के। सब puzzle, all type of puzzles every day आपको थोड़ा कर लेना चाहिए। बॉक्स होता है, मंथ होता है, एग्जाम्पल दिया है मैंने, ये डेजिग्नेशन रैंकिंग बेस्ड होते हैं, फ्लोर्स, फ्लैट्स, लगभग यही आते हैं। और सर्कुलर, स्क्वायर या रेक्टेंगुलर या linear, unknown person, uncertain persons, यही सिटिंग अरेंजमेंट में आता है, ठीक है। तो स्पीड पार्ट भी आपको एवरीडे करना है, इसी के साथ inequality, blood syllo blood relation syllogism, direction sense, Chinese coding, ये भी आपको करना है। ये करते करते आपका स्पीड अच्छा हो जाएगा, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि ये भी आपको करना है। पजल्स लेकिन मेन है, पजल्स और सिटिंग अरेंजमेंट। प्री का, प्री को अगर आपको अच्छे से करना है तो अब हो सकता है एग्जाम में पांच पजल्स आए, उसमें आप दो ही कर पाए, चलेगा, दस नंबर आना है। उसके बाद कम से कम आप स्पीड पार्ट भी कर लोगे तो बीस तो हो जाएंगे आपके, अगर पेपर हार्ड आया तो मैं बात कर रहा हूँ। डेफिनेटली अगर थोड़ा ईजी है तो आप ये दो के बदले तीन या चार कर लोगे तो तो आपका ऐसे ही पंद्रह बीस नंबर आ गया। उसके बाद आप ये कर लोगे तो चालीस में तीस आ गए, बाकी मैथ्स में भी आप बीस पच्चीस से हार्ड भी आए तो कुछ तो कर ही लोगे, तो डेफिनेटली क्लियर कर लोगे कट ऑफ। तो आपको वैसे ध्यान देना है, ठीक है। फोकस करो प्रैक्टिस पे, कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे। उसके जब आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आने लगे तब आप टेस्ट पे जाओ। अब देखिए एक्सपीर ये बिगनर्स का था पिछला। अब एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स को मैंने दो भाग में बांटा है, एट्टी टू नाइन्टी परसेंटाइल जिनको ऑलरेडी टेस्ट्स में आते हैं, मॉक टेस्ट में ये रेंज में या इसके अबव बहुत अच्छा है अगर जिनको आता है, बट जिसका लेस देन है उनको क्या करना है, आपको अपने वीकर टॉपिक्स आइडेंटिफाई करने हैं। जैसे मेरे, मैं आपको बताता हूँ, सर्कुलर के जो इनसाइड आउटसाइड वाले आते थे ना, मैं उसमें अटक जाता था। ऐसा नहीं है कि मेरे से नहीं होता था, बट इधर गेम क्या होता है, टाइम है ना। टाइम आपका मैंने एक घंटा दे दिया तो, तो आप कर ही लोगे, बट टाइम अगर मैं आपको बोलूँ पाँच ही मिनट में करके बताओ ये, तो उधर आता है अपना प्रैक्टिस और जो भी आपका इतना एक्सपीरियंस है वो उधर काम आएगा, ठीक है। अगर नहीं किया प्रैक्टिस तो काम आपको टाइम ज़्यादा लग जाएगा, लोग आगे बढ़ जाएंगे। तो ये आइडेंटिफाई करो आप वीकर टॉपिक आपका क्या है और उसको ज़्यादा प्रैक्टिस करो और ये वाले रेंज में आ जाओ, ठीक है, ये वाले रेंज में। तो ये ध्यान दो आप, इतना तो आपने अभी अगर एक्सपीरियंसड है आप, मतलब आप कुछ ना कुछ कर चुके हैं ऑलरेडी, थोड़ा टाइम पढ़ चुके हैं, तो ये आपको पता चल जाएगा एनालिसिस से, डेफिनेटली पता चल जाएगा। नहीं भी पता चला तो मॉक टेस्ट उठा लो अपने, उसमें टॉपिक्स देख लो कि कहाँ आप पांच मॉक टेस्ट कोई भी उठा लो, पाँच से दस, उसमें टॉपिक्स देख लो कहाँ अटक रहे हो बार बार, उसका नोट बना लो, आपको पता चल जाएगा जिसमें ज़्यादा बार हमेशा अटक रहे हो वो ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। फिर practice topic wise sectional test ये किसके लिए है, ये है जिनको एट्टी से नाइन्टी परसेंटाइल है, उसके अबव नाइन्टी आता है, ठीक है। अब टॉपिक वाइज सेक्शनल, अगर टॉपिक आपको टफ लगती है कोई तो टॉपिक वाइज कीजिए, अदरवाइज सेक्शनल टेस्ट मॉक्स लगाइए आप। आप ऑलरेडी आपका हो चुका है, आप बिगनर से बहुत आगे हैं आप, ठीक है। फिर मॉक्स में आप, मैं बोलूँगा लेवल मॉड मॉक का मॉडरेट और टफ थोड़ा ट्राई कीजिए, क्योंकि आप एग्जाम्स का लेवल ही वैसा हो रहा है, तो मैं नहीं बोल सकता आपको कि आप इजी वाले मॉक्स उठाओ। तो प्रैक्टिस मॉक का आप उठाओ, प्रैक्टिस मॉक का देख के देखो, मॉक free mock देखो, मैं दिखा देता हूँ आपको, इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। RRB PO, RRB clerk, दोनों का मैं लिंक डाल दूंगा। तो ये free mock आप लगाओ, और मुझे बताना कितना आया। इधर आपको आपका पूरा रैंकिंग मिल जाएगा, जो भी सब स्कोर्स होते हैं आप कंपेयर कर सकते हैं, अपने डिटेल सोल्यूशन मिल जाएंगे आपको, एग्जाम एनालिसिस मिल जाएगा, ठीक है। तो कमेंट करके मुझे बताना आपको कितना स्कोर आया, कितना परसेंटाइल आया। मेन जो मुझे जानना है आपका परसेंटाइल जानना है, उसके अकॉर्डिंग ही आप आगे प्लान कर पाओगे। अगर आप नए भी हो, बिगनर भी हो, जस्ट स्टार्ट किया या कुछ, तो मॉक लगा के देखो, ठीक है, तभी आपको पता चलेगा आपको आप कितने पानी में हो, ठीक है। तो Practice Mock, और बाकी आपको अगर इजी वाले मॉक कुछ चाहिए जो कि आजकल बहुत थोड़े हो रहे हैं, तो इनका कंपेरेटिवली लेवल ईजियर है, तो दे सकते हो आप, ठीक है। Quants में फिर स्कोरिंग तो देखिए स्पीड मैथ्स, डी आई केसलेट्स ये ज़्यादा आते हैं नंबर में। स्पीड मैथ्स ये स्कोरिंग है तो ये छोड़ नहीं सकते। स्पीड मैथ्स में क्या क्या आता है? Approximation, simplification, quadratic, number series, उसमें एक मिसिंग हो गया और एक रॉन्ग नंबर सीरीज़ हो गया। दोनों कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, दोनों टाइम टेकिंग हो सकते हैं अगर आपने प्रैक्टिस नहीं की है तो। तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अरिथमेटिक में डी आई केसलेट्स के बाद अरिथमेटिक में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, बट ऐसा नहीं है, मैं नहीं बोलूँगा कि स्कोरिंग नहीं है। दस में आप पाँच क्वेश्चंस कर सकते हो, आप ज़्यादा भी कर सकते हो, बट ये सब आप पहले स्पीड मैथ्स पे जाओगे, फिर डी आई पे जाओगे, फिर अरिथमेटिक अरिथमेटिक पे आओगे तो टाइम बचता नहीं है, ठीक है। इसके लिए बहुत नहीं कर पाते, बट मेन प्रॉब्लम ये है कि बच्चे डरे रहते हैं, यू आर स्कैर्ड। तो आपको प्रैक्टिस करनी है इसकी, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, तभी आगे अच्छे से हो पाएगा। ईजी में नहीं लेना है कि ऐसा नहीं लेना है कि नहीं अरिथमेटिक छोड़ भी दूंगा तो भी हो जाएगा। कभी कभी पेपर में अरिथमेटिक ही ईजी आता है और डी आई और केसलेट्स बहुत हार्ड आ जाते हैं। स्पीड मैथ्स भी आपको बहुत कैलकुलेटिव आ जाएगा, बट ये बचा सकता है आपको, तो प्लीज़ ध्यान दीजिए। अब इसमें भी देखिए इंपॉर्टेंट, बाकी क्वांटिटी वन, क्वांटिटी टू या दूसरे टाइप के जो मिसलेनियस है तीन से पाँच क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स क्या है प्रैक्टिस का? स्पीड मैथ्स, कैलकुलेशन पार्ट आपको स्ट्रॉन्ग करना है अपना, ठीक है। उसके लिए जैसे मैंने आपको बताया, आ, आपको देखिए बिल्ड योर कैलकुलेशन पार्ट, उसके लिए आपको परसेंटेज टू फ्रैक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं आपको वन बाई ट्वेल्व बोलूँ तो आपको पता होना चाहिए कितना होता है। अगर मैं आपको sixty six point six seven percent बोलूँ तो ये आपको पता होना चाहिए फ्रैक्शन में कितना होता है, ठीक है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये एवरी डे रिवाइज करना है, ठीक है। Tables, squares up to thirty, cubes up to twenty, ये आपको एवरी डे करने हैं ये सब, तभी आपको बहुत अच्छे से दिमाग में बैठेगा और आप अच्छे से फास्ट कैलकुलेशन कर पाएंगे, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगा इससे। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यही है। अरिथमेटिक में आपको सब करना है, बट पहले आपको परसेंटेज, परसेंटेज का चैप्टर, और फिर रेशियो का चैप्टर, इससे स्टार्ट करना है, क्योंकि परसेंटेज और रेशियो ही डीआई है। डीआई में और कुछ अलग नहीं है, आपको डेटा देखना है या निकालना है या ढूंढना है, बट खेल पूरा परसेंटेज और रेशियो का ही है। Less than more than ratio ढूँढने बोलेगा, वही होता है। तो आपको वो दोनों अच्छे से करना है। स्पीड मैथ्स एटलीस्ट दस क्वेश्चन कीजिए फ्रॉम ईच टॉपिक, जो मैंने टॉपिक्स बताए, approximation, simplification, quadratics, number series. कहाँ से मिलेगा सोर्सेज आगे बताता हूँ मैं। फिर इधर भी वही पार्ट है, प्रैक्टिस पे फोकस करना है, टेस्ट पे शुरू में नहीं, जो बिगनर्स हैं उनके लिए है ये। अरिथमेटिक में start with percentage and ratio proportion, concept first, फिर प्रैक्टिस, और फिर बाकी के टॉपिक्स अरिथमेटिक के, जो मैंने अरिथमेटिक का एक वीडियो डाला था आप वो देख लीजिएगा कैसे करना है। टोटल फोर टू फाइव डेज एक टॉपिक के लिए लीजिए, कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन अरिथमेटिक का, अभी के लिए बिगनर्स के लिए बोल रहा हूँ मैं। ऐसे तो मैं बोलता हूँ तीन से चार दिन, बट अभी आप जस्ट स्टार्ट कर रहे होंगे अगर तो ज़्यादा टाइम लगेगा, हो सकता है पाँच छः दिन भी लग जाए, बट कोई इशू नहीं है, आप एक दो महीने में अच्छा कर सकते हैं। एक टॉपिक को पकड़िए, कॉन्सेप्ट वीडियो देखिए, जैसे तीन से चार घंटे का कोई वीडियो देख लिया आपने Kaushik sir का, एक टॉपिक उनने पढ़ाया, इतने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दिए, उसके बाद आप टॉपिक वाइज टेस्ट लगा लो। अब ये करना आपको दो तीन दिन में करना है, चार दिन में करना है, धीरे धीरे जैसे भी करो और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लो, तो वो टॉपिक कवर हो जाता है। उसके बाद you have to go on to D Is. एक बार इतना हो गया फिर आप डी आईज अच्छे से कर लोगे, क्योंकि आपका परसेंटेज रेशियो हो चुका होगा, और बाकी टॉपिक्स भी। अब एक्सपीरियंस में इधर भी मैंने दो भाग में बांटा है, ठीक है। वीकर टॉपिक्स वही सेम बात जो Reasoning में मैंने की, वही आपको इधर भी करना है। प्रैक्टिस फिर जिनका हो चुका है ये ग्रेटर देन 90, 80 टू 90 वाले जो हैं, आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। आपको वापस से सब चैप्टर्स करने की ज़रूरत नहीं है। टॉपिक वाइज आप कर सकते हो, अगर आपका कोई चैप्टर वीक है तो आप वो देख लो वापस। मॉक्स में वापस से वही Practice Mock का बोलूँगा मैं, उधर का लगाइए आप। फ्री वाले मॉक का लिंक तो दे ही दिया मैंने, और बाकी इनका लगा के देख लीजिए आप, इजी आपको थोड़ा लगाना है तो शुरू में। फिर सोर्सेज की बात करूँ मैं तो इनका चेकलिस्ट आता है आशीष अरोड़ा सर का, Quants के लिए I think चार सौ से पाँच सौ चेकलिस्ट होंगे उस ग्रुप पे, बहुत है ये नंबर आपके लिए, फ्री सोर्स है ये, ठीक है, फ्री में है तो आप प्लीज़ यूटिलाइज़ कीजिए। सोल्यूशन भी दिया रहता है, इनफैक्ट आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, अगर आपको कोई नहीं आता है उसमें से क्वेश्चन ग्रुप पे डाल दो, पूछ लो, इतने बच्चे हैं कोई ना कोई आंसर करेगा, कोई नहीं करेगा तो मैं करूँगा आंसर, ठीक है। तो आप प्रैक्टिस कीजिए इससे। Concept building through Y T YouTube से लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा मैं, ये प्लेलिस्ट के लिंक रहेंगे, आप उधर से प्रैक्टिस कीजिए, मैं डाल दूंगा जैसे, लेकिन मैंने बताया आपको पिछले स्लाइड्स में वैसे कीजिएगा। एक या दो क्लासेस या टीचर्स को ही फॉलो कीजिए, ज़्यादा नहीं कि आप चार पांच लोग को फॉलो कर रहे हैं, ऐसा गलती मत कीजिएगा, कंफ्यूज हो जाओगे। दो टीचर दो क्लासेस बहुत हैं, ठीक है। Playlist on Y T link डाल दूंगा मैं। फॉर एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स यही है main, mock test and sectional. बाकी एक चीज़ है कि आपको गाइडली पीडीएफ बंडल अगर लेना है प्रैक्टिस के लिए तो आप ये ले सकते हो।
ठीक है, तो इसमें डे वाइज होता है, तो इससे आपको काफ़ी हेल्प मिल सकता है और टॉपिक वाइज भी आपको काफ़ी कुछ मिल सकता है इनके बंडल में प्रैक्टिस के लिए। एवरी डे आप इनका एक एक बंडल उठा के एक एक पीडीएफ, एक एक टेस्ट दे सकते हो, टेस्ट फॉर्मेट में भी होता है, हेल्प मिलेगा आपको। देख लीजिएगा आप उनके प्रैक्टिस क्विज में जाके, ये इनका भी लेवल ठीक ही रहता है, अच्छा रहता है। So that's it for this video. आपको और कुछ भी डाउट होगा इसके बारे में तो मुझसे पूछ लीजिएगा। आई होप इसमें आपको थोड़ा जिस्ट मिला होगा कैसे स्टार्ट करना है, क्या करना है। सो, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो do not forget to subscribe so that you don't miss out on any such updates and strategies. अब सेकंड पार्ट में मैं मेंस के बारे में डिस्कस करूंगा, प्री का तो मैंने बताया है, और लिंक्स डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, देख लीजिएगा। कुछ डाउट होगा तो कमेंट में पूछ लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा। कुछ भी सॉल्व कर रहे हो, डाउट आ रहा है अभी समझिए चेकलिस्ट में ही, तो पूछ लीजिए, इतने बच्चे कोई ना कोई आंसर करेगा, नहीं किया तो मैं कर दूंगा, ठीक है। सो नो इश्यूज़, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो। एंड अच्छे से पढ़िए, अभी एग्जाम का सीज़न फिर स्टार्ट हो जाएगा कुछ महीनों में, तो give your best. Thank you.